चत्रसकड को एक और नई इद्धिशा देने के लिए विक्सत चत्रसकड के दस साल के विजन का रूड में पतायर करने सरकार के द्वारा गुड गवर्नेंस को लेकर चिंतन शिविर का आयोजन कहा जा रहा है आथ से दो दिनों के लिए आयाइम राइफॉर में मंत्रियों की क साय सरकार गुड गवर्नेंस के लिए सभी मंत्रियों के लिए आज से दो दिवस्तिये चिंतन शिविर का आयोजन की है जिसका आयोजन आयाइम नयार रायपूर में किया गए मैं आपको पीछे तस्वीर दिखाना चाहूंगा जहाँ पर आयाइम की आज जो क्लास है वो मंत मंत्रियों के लिए क्लासरूम बनी हुई है इसमें गुड गवर्नेंस को लेकर चिंतन किया जाएगा चिंतन शिविर जो कारेक्राम है उसे नाम दिया गया है जिसमें मुख्यमंत्री के साथ तमाम जो मंत्री है वो यहाँ पर पहुँचे हैं और दो दिनों का रहेगा 31 मही और एक जुन के यह कारेक्रम जो है वो किया जाएगा इसमें मुख्यमंत्री विश्णुदेवसाय दोनों उप मुख्यमंत्री के साथ तमाम जो मंत्री है वो पहुँचे हुए हैं अगर हम बात करें गुड गवर्नेंस की तो किस तरीके से 36 गड़ को विकास की गति दी जा के साथ ही ग्रामिन शेत्रों में सुदूर इलाकों में विकास की तरीके से किया जाए उसे लेकर इस बैठक में जो है वो चर्चाय की जाएगी इसके लिए नीती आयोग के जो CEO है वो मंत्रियों के टीप्स देते हुए नजर आएंगे साथ ही कई ऐसे विद्वान हैं विश पर चाय जो है वो अंदर यहां पर होती हुई दिखाई दे रही है तमाम डिपार्टमेंट की तरीके से दस साल तक अब कारे करेंगे उसे लेकर यहां पर गुड गवर्नेंस की एक शिवीर का आयोजन किया गया तो कहीं इससे फायदा जो है वो 36 जनता को मिलेगा 36 सरकार को मिलेगे और इससे कहीं एक बहतर सरकार चलाने की जो क्रिया है प्रक्रिया है वो यहां से अब शुरुआत जो है वो होने जा रही है कैमरा परसन सुरेकान गौतम के साथ मैं गोपी कृष्ण साहू स्वराज एक्सप्रेस राइपूर